नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल पर। मैं हूं Dr Anmol कुमार। एक बड़ी खबर आयुष CHO को लेकर आ रही है कि National Ayush Mission के तहत एक बहुत बड़ी करियर अपॉर्चुनिटी के रूप में आयुष कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 478 वैकेंसीज आ रही हैं। यह एक बहुत बड़ी वैकेंसी है जो कि कुल मिलाकर आप देख सकते हैं कि recruitment of 478 contractual vacancies at Ayush Community Health Officer at Jharkhand Ayush Society, Government of Jharkhand. National Ayush Mission Jharkhand is committee, committed to providing accessible, affordable and accountable quality health services to the last person of the last household at the last village. ये जो थीम है झारखंड सरकार की, इसके तहत से आयुष CHO के बारे हम, बारे में हम पहले भी कहते रहे हैं कि उसकी वैकेंसी रद्द कर दी गई थी। अब आप देख सकते हैं कि National Ayush Mission Jharkhand is seeking online application from eligible candidates for 478 contractual vacancies for Ayush Community Health Officer, that is CHO। Position details जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर कि आयुष CHO में जो चाहिए वो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है B A M S, G A M S, B H M S, D H M S, B U M S, G U M S from recognised university college. और इसमें आप देख सकते हैं कि mention in second schedule of CCIM Act 1970, CCH Act 1973 with completion of compulsory internship. Must have valid permanent registration number from Jharkhand State Ayush Council Ranchi. Ranchi से आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। कहने का तात्पर्य है कि झारखंड से आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए और ये बहुत ही एसेंशियल माना गया है इसके लिए, इसमें अप्लाई करने के लिए। और सीटों की जहाँ तक बात है तो आप देख सकते हैं कि जनरल के लिए 191 सीट्स हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 48 सीट्स हैं, एसटी के लिए 124 सीट हैं, एससी के लिए 48 सीट्स हैं, बीसी वन के लिए 38 सीट्स हैं, बीसी टू के लिए 29 सीट्स हैं, टोटल 478 सीट्स हैं। और इसमें सैलरी की बात हम कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे और परफॉर्मेंस बोनस के रूप में आपको पंद्रह हज़ार प्रति माह मिलेंगे। इस तरह से कुल मिलाकर जो वेतन की बात हो रही है वो चालीस हज़ार के लगभग है। एज लिमिटेशन की बात है 21 साल से लेकर के 60 साल के आयु वर्ग के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं और 60 साल की आयु जो गणना होगी वो फर्स्ट अगस्त 2022 से होगी, 22 से होगी।
और आपकी पोस्टिंग जो होगी आयुष हेल्थ वेलनेस सेंटर में होगी। The AYUSH C H O is for one year. ये आप देख सकते हैं कि ये वन ईयर का कंट्रेक्चुअल वैकेंसीज निकाला गया है। आप इसे जैप आईटी पोर्टल पर देख सकते हैं, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो इसका है, वो अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वह है 15 फरवरी 2023। Horizontal reservation will be admissible as stipulated in the circular number 5776 dated 10-10-20 and 2249 dated 3-4-2018 issued by the Department of Personnel AR and Rajbhasha. यहाँ पर हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन उन्हीं को मिलेंगे जो ये सर्कुलर में 5776 सर्कुलर में जो इंगित है वही बातें होंगी। सिलेक्शन प्रोसीड्यूर की बात अगर हम कर लेते हैं तो इसमें आपको इंटरमीडिएट के 10 मार्क्स जुड़ेंगे, B M S, G M S, B H M S, D H M S, B U M S, G U M S के 50 मार्क्स जुड़ेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट के आपके 20 मार्क्स जुड़ेंगे और work experience in government sector जो हैं वो 20 मार्क्स के जुड़ेंगे। कुल मिलाकर ये 100 मार्क्स हो जाते हैं। खास करके बी एच एम एस करने वालों के लिए सिर्फ आपको इंटरमीडिएट और बी एच एम एस मतलब 60 मार्क्स पर आपकी मेरिट लिस्ट तैयार होगी। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट किए होंगे तो 20 मार्क्स और आपको मिल जाएंगे। वर्क एक्सपीरियंस वाले इसमें कम ही रहते हैं, क्योंकि पिछली बार भी हम देखा हैं कि आर बी एस के वालों ने अप्लाई तो किया था, लेकिन सिलेक्शन भी उनका हुआ, लेकिन उन्होंने ज्वाइंट CHO के रूप में नहीं किया था। ये आप जाइटी जैप आईटी के द्वारा आयुष CHO की नियुक्ति में निम्न सेवाएं प्रदान की जाएंगी। जैप आईटी द्वारा आप सौ रुपये प्रति आवेदन चार्ज किया जाएगा। प्रति आवेदक हज़ार रुपये आवेदन शुल्क लगेगा। जैप आईटी के गेटवे के माध्यम से जैप आईटी के खाते में जमा किया जाएगा। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये वैकेंसी बहुत दिनों से इंतज़ार था लोगों को और यह एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि झारखंड सरकार ने इसे बहुत जल्द निकाल दिया है। अब AYUSH health and wellness centre में आयुष के कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर उसमें अपनी सेवा देंगे, ये बहुत बड़ी बात होगी। ठीक, थैंक यू.